आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी कच्चे केले के कोफ्ते की रेसिपी। ये खाने में तो बहुत ही टेस्टी होता है, लेकिन हम इसे बनाएंगे बहुत ही आसान तरीके से। कोफ्ते ऐसे बनाएंगे एकदम कोफ्ते सॉफ्ट होंगे और अंदर तक ग्रेवी जाएगी। आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें, आप सभी को बहुत ही पसंद आएगा। हेलो दोस्तों, मैं सरोज आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करती हूँ मेरे किचन में। चलिए आज की रेसिपी स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम केले ले लेंगे। तो यहाँ मैंने केला लिया है, जिसे मैंने पहले ही धो लिया है। इसको हम प्रेशर कुकर में डाल देंगे उबालने के लिए। यहाँ मैंने सारे केले को डाल दिया है। पानी ऐड करेंगे इसमें। पानी डालने के बाद इसको हम उबाल लेंगे दो से तीन सीटी हाई फ्लेम पे। अगर आप मीडियम फ्लेम पे उबाल रहे हैं तो दो सीटी में हो जाएगा। ये देखिए कुकर ठंडा हो चुका है। ढक्कन को हटा लेंगे। अब हम केले को निकाल कर रखेंगे प्लेट में ताकि ठंडा हो जाए। सारे केले को हम निकाल कर साइड में रखेंगे। यहाँ मैंने सारे केले को निकाल के प्लेट में रख दिया है। जैसे हमारे केले ठंडे होंगे तब इनके हम छिलके उतारेंगे। तो केले को अच्छे से ठंडा होने दें। ये देखिए केले हमारे ठंडे हो चुके हैं। सबसे पहले इनको हम छील लेंगे, छिलके उतार लेंगे ऊपर के। ये देखिए इसी तरह हम सारे केले को छील लेंगे। यहाँ पर मैंने सारे केले को छील लिया है। अब इसको हम मैश करेंगे। आप चाहें तो इसे कद्दूकस कर सकते हैं और भी आसान रहेगा, लेकिन मैंने इसे मैश किया है। थोड़ा सा इसमें टाइम लगेगा। अगर आप कद्दूकस करेंगे तो आपका टाइम बच जाएगा। तो आपको जो इजी लगे करें। तो ये देखिए मैंने केले को अच्छे से मैश कर लिया है। इसमें ऐड करेंगे अब कुछ मसाले। मसाले में हम लेंगे आधी चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर। अपने तीखे के हिसाब से ले लीजिए जितना आपको तीखा खाना पसंद हो। एक चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट, बड़ा चम्मच, बारीक कटा हुआ प्याज। प्याज को मैंने पहले ही काट के रखा था। साथ ही में ऐड करेंगे हम चाट मसाला ऐड करेंगे। ये हमने चाट मसाला डाल दिया है, थोड़ा सा चटपटा बनेंगे हमारे पकौड़े। दो तीन चम्मच बेसन ऐड करेंगे। ध्यान रहे हमें बेसन की क्वांटिटी बहुत ज़्यादा नहीं रखनी है। बारीक कटा हुआ हरा धनिया, हमें इतना ही बेसन ऐड करना है जिससे हमारे कोफ्ते की बाइंडिंग अच्छी से हो जाए। स्वाद के अनुसार नमक और सारी चीज़ों को अच्छे से हम मिला लेंगे। थोड़ा सा ऑयल डाल दीजिए, इससे क्या होगा हमारे जो कोफ्ते हैं एकदम सॉफ्ट बनेंगे, बिल्कुल भी हार्ड नहीं होंगे। तो अच्छे से मिलाएंगे। ध्यान रहे हमें बेसन की क्वांटिटी बहुत ज़्यादा नहीं रखनी है। अच्छे से मिलाइए इसको।
ये देखिए हमारे यहाँ पे डो बन के तैयार हो चुका है। अब हाथों में थोड़ा सा तेल लगाएंगे जिससे कोफ्ते हाथों में चिपके ना। और छोटे छोटे हम बॉल बनाकर तैयार करेंगे एक छोटे नींबू के आकार का। या अपने हिसाब से थोड़ा बड़ा छोटा कर सकते हैं। ये देखिए इसी तरह हम सारे बॉल बनाकर तैयार कर लेंगे। ये मैंने यहाँ पे सारे बॉल बनाकर तैयार कर लिया है। अब इसको हम फ्राई करेंगे। मैंने पहले ही गैस पर कढ़ाई रख दिया है तेल गर्म होने के लिए। तेल हमारा गर्म हो चुका है। तो चलिए इसको हम फ्राई करेंगे। ध्यान रहे हमें बिल्कुल भी हाई फ्लेम पे नहीं फ्राई करना है और हमारे कोफ्ते अंदर से कच्चे रह जाएंगे। मीडियम फ्लेम पे फ्राई करेंगे। तेल बहुत ज़्यादा गर्म नहीं होना चाहिए। अब इसको एक साइड से पकने देंगे। जैसे हमारे कोफ्ते एक साइड पक जाएंगे इनको हम पलट देंगे और दोनों साइड से इसको हम कलर चेंज होने तक फ्राई करेंगे। अब बीच बीच में फ्लेम को थोड़ा सा हाई कर सकते हैं, फिर मीडियम कर दीजिए। लगातार हाई फ्लेम पे ना फ्राई करें। ये देखिए हमारे कोफ्ते में बहुत ही बढ़िया कलर आ चुका है, आप देख सकते हैं। अब निकाल लेंगे एक टिश्यू पेपर पे ताकि जो इसमें का एक्स्ट्रा ऑयल है वो निकल जाए। अब इसी तरह हम सारे अपने कोफ्ते हम तैयार कर लेंगे। बचे हुए कोफ्ते भी डालेंगे और दोनों साइड से इसको हम फ्राई करेंगे। ये देखिए मैंने फ्राई कर लिया, इसको भी निकाल लेंगे। हमारे यहाँ पे कोफ्ते तैयार हो चुके हैं, आप देख सकते हैं। मैं आपको एक कोफ्ता तोड़ के दिखाती हूँ। ये देखिए कितना सॉफ्ट बना है, एकदम ग्रेवी अंदर तक जाएगी, बिल्कुल भी हार्ड नहीं है। आप इसको ऐसे भी खा सकते हैं, टेस्टी लगता है चटनी या केचप के साथ। चलिए इसकी ग्रेवी बनाते हैं। सबसे पहले हम गैस पर कढ़ाई रखेंगे, उसमें ऑयल डालेंगे। जैसे हमारा ऑयल गर्म हो जाएगा इसमें हम डालेंगे जीरा आधी छोटी चम्मच, थोड़ी सी मेथी दाना, बहुत ही अच्छा लगता है, दो तेज़पत्ता। और मसाले को थोड़ा सा हम चटकने देंगे। जैसे हमारा मसाला थोड़ा भुन जाएगा ये डालेंगे हम दरदरा पिसा हुआ प्याज का पेस्ट। बहुत ज़्यादा हमें पेस्ट नहीं बनाना है, थोड़ा सा दरदरा ही रखिए।
अब प्याज को हम मीडियम फ्लेम में भूनेंगे जब तक प्याज में एक अच्छा कलर नहीं आ जाता। जिससे हमारे प्याज में कलर आ जाएगा, यही मसाले ऐड करेंगे हम। फ्लेम को लो कर देंगे ताकि मसाले जले ना। दो चम्मच धनिया पाउडर, एक चम्मच या दो चम्मच लाल मिर्च पाउडर डाल दीजिए अपने तीखे के हिसाब से। आधी चम्मच हल्दी पाउडर, आधी चम्मच जीरा पाउडर, आधी चम्मच से भी कम काली मिर्च पाउडर। थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे जिससे हमारे मसाले जले ना। और मसाले को हम अच्छे से पकाएंगे जब तक हमारे मसाले अच्छे से पक नहीं जाते। अगर आपको पानी कम लग रहा है थोड़े पानी ऐड कर सकते हैं, लेकिन मसाला हमारा जलना नहीं चाहिए। ये देखिए बहुत ही अच्छे से हमारा मसाला भून चुका है। तो यहीं पर डाल देंगे हम टमाटर। दो टमाटर को मैंने पीस के लिया है, एक चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट। अब टमाटर को अब मसालों के साथ अच्छे से पकाएंगे हम जब तक कि मसालों में से ऑयल ना निकल जाए। तो ये देखिए हमारा मसाला यहाँ पे बहुत ही अच्छे से भुन चुका है। ये भी पानी ऐड करेंगे अपने ग्रेवी के हिसाब से। हमें इसकी ग्रेवी थोड़ी पतली ही रखनी है क्योंकि हमारे जो कोफ्ते हैं पानी सोखेंगे। तब पानी थोड़ा ज़्यादा ही डालें, स्वाद के अनुसार नमक डाल देंगे। ग्रेवी में एक उबा-, उबाल आने का हम वेट करेंगे। ये देखिए ग्रेवी में उबाल आ चुका है। इसमें हम कोफ्ते डालेंगे। कोफ्ते डालने के बाद हमें बहुत ज़्यादा नहीं पकाना है, दो से तीन मिनट आप मीडियम फ्लेम पका लीजिए। आप चाहें तो ग्रेवी बना के रख लीजिए, खाते टाइम कोफ्ते आप सर्व कर सकते हैं, वैसे भी बहुत ही अच्छा लगते हैं। तो ग्रेवी बना के आप रख सकते हैं और जब खाने का टाइम हो तो ग्रेवी को गर्म करके आप कोफ्ते डालकर सर्व कर सकते हैं सब्जी को। यहाँ पर दो मिनट हो चुका है, डाल देंगे गरम मसाला। गरम मसाला डालने के बाद आधे मिनट और पका लेंगे हम। ये देखिए आधे मिनट हो चुकी है, हमारे कोफ्ते की सब्जी बनके तैयार है। हमारे जो कोफ्ते हैं एकदम सॉफ्ट हो चुके हैं। साथ ही डालेंगे बारीक कटा हुआ हरा धनिया। गैस को बंद करेंगे। अब सब्जी को आप गर्मा गर्म रोटी, पराठे या पूड़ी के साथ सर्व कीजिए। ये केले के कोफ्ते खाने में बहुत ही टेस्टी होते हैं। मैं आपको एक कोफ्ते तोड़ के दिखाती हूँ। ये देखिए कितना सॉफ्ट बना है, एकदम ग्रेवी है जो है अंदर तक गई है, बिल्कुल भी हार्ड नहीं है। तो आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें, आप सभी को बहुत ही पसंद आएगा। और ट्राई करने के बाद अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और चैनल को सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल ना भूलें। साथ ही में घंटे का बटन दबाते जाए ताकि जब भी मेरा नया वीडियो आए सबसे पहले आपके पास पहुँचे। तो दोस्तों अगर कोई भी ऐसी रेसिपी चाहिए तो मुझे कमेंट बॉक्स में बताएं, मैं कोशिश करूँगी शेयर करने के लिए। तो मिलते हैं फिर से एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय दोस्तों।